Good morning friends, welcome to Vijeta coaching. आज हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस के इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में बात करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने पास्ट इंडेफिनिट टेंस के निगेटिव सेंटेंस के बारे में बात की थी। आइए देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्या होते हैं। जब वाक्यों द्वारा प्रश्न किए जाते हैं तो हम इसे इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंस दो प्रकार के होते हैं। एक, जब वाक्य के प्रारंभ में क्या शब्द आ जाता है। दूसरा, जब वाक्य के बीच में प्रश्नवाचक शब्द आते हैं। आइए देखते हैं क्या से प्रारंभ होने वाले वाक्य। सबसे पहले हम इसका पैटर्न देखते हैं। इसका पैटर्न क्या है? सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब रखते हैं, जो कि डिड है। फिर इसके बाद हम सब्जेक्ट रखते हैं, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रखते हैं, फिर इसके बाद ऑब्जेक्ट। आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। क्या मोनी ने उस लड़के को पीटा? अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले ही क्या शब्द आया है, तो क्या से स्टार्ट होने वाले वाक्य हैं। तो सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब रख देते हैं। हेल्पिंग वर्ब क्या है? डिड है, तो हमने यहाँ पर डिड रख दिया। फिर सब्जेक्ट क्या है इसमें? मोनी, तो मोनी हमने सब्जेक्ट रख दिया। इसके बाद हम वर्ब रखते हैं। वर्ब क्या है? पीटना। बीट मीन्स पीटना, तो हम इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही रखते हैं, तो हमने बीट रख दिया। फिर किसको? उस लड़के को, तो that boy. Did Moni beat that boy? फिर क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट देखिए, क्या उसने मेरी पेंसिल तोड़ी? अब देखिए इसमें सबसे पहले क्या शब्द आया है, तो हम यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब रखते हैं। हेल्पिंग वर्ब क्या है? डिड है, तो डिड रख देंगे। फिर सब्जेक्ट रखते हैं। सब्जेक्ट क्या है? उसने। उसने क्या होती है? ही, तो ही सब्जेक्ट रख दिया। अब तोड़ना ये क्रिया है, तो ब्रेक मीन्स तोड़ना, हम फर्स्ट फॉर्म ही रखेंगे, तो ब्रेक वर्ब हो गई। क्या? मेरी पेंसिल, तो my pencil. Did he break my pencil. Next है, क्या तुमने किसी को गाली दी? तो अब देखिए यहाँ पर क्या रखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब डिड रखते हैं, फिर सब्जेक्ट रखेंगे। सब्जेक्ट क्या है? तुमने। तुमने की यू होती है। फिर गाली देना क्रिया है, एब्यूज मीन्स गाली देना, फर्स्ट फॉर्म ही रखेंगे, तो एब्यूज हो गया। किसको? एनी वन, यानी किसी को। Did you abuse anyone. Next देखिए, क्या वे स्कूल नहीं गए? तो सबसे पहले बताइए क्या रखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब रखते हैं, डिड रख दिया। फिर सब्जेक्ट रखते हैं। सब्जेक्ट क्या है? वे। दे मीन्स वे होता है। फिर यहाँ पर देखिए नहीं शब्द आया है, तो नहीं शब्द हम यहाँ पर सब्जेक्ट के तुरंत बाद लिख देंगे नॉट, तो यहाँ पर हमने नॉट लिख दिया। फिर जाना क्रिया है, गो मीन्स जाना, हमारा ये वर्ब हो गई। कहाँ? To school. Did they not go to school.
अब देखिए, जब प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आ जाए, तब हम कैसे स्ट्रक्चर बनाएँगे? तो सबसे पहले हम प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी बनाएँगे, क्वेश्चन वर्ड रख देंगे, फिर इसके बाद हेल्पिंग वर्ब did रख देंगे, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट रखते हैं। आइए एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। एग्जाम्पल है, तुम्हारे पिताजी कानपुर कब गए? तो यहाँ पर प्रश्नवाचक शब्द क्या है? कब। तो सबसे पहले हम इसकी अंग्रेजी रखेंगे, तो when means कब होता है, तो हमने व्हेन रख दिया। फिर इसके बाद हेल्पिंग वर्ब रखते हैं, तो क्या होगी यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब? Did. फिर सब्जेक्ट रखते हैं, सब्जेक्ट क्या है? तुम्हारे पिताजी, तो योर फादर. अब इसके बाद वर्ब रखते हैं, वर्ब क्या है? जाना, तो गो मीन्स जाना, हमने वर्ब रख दिया। कहाँ? Kanpur. When did your father go to Kanpur. Next देखिए, उसने यह प्रश्न कैसे हल किया? अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है? कैसे। तो कैसे क्या होती है? हाउ. तो हमने सबसे पहले यहाँ पर हाउ लिख दिया, फिर हेल्पिंग वर्ब हमने डिड रख दिया, फिर सब्जेक्ट रखेंगे, सब्जेक्ट क्या है? उसने, उसने की ही होती है। फिर हम क्रिया रखेंगे, क्रिया क्या है? हल करना। सॉल्व मीन्स हल करना होता है, ये हमारी वर्ब हो गई। फिर क्या? यह प्रश्न, this question, how did he solve this question. Next देखिए, इस लड़के ने अपना पाठ याद क्यों नहीं किया? अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या आया है? क्यों आया है, और यहाँ पर नहीं भी आया है। तो अब देखिए कैसे बनाते हैं हम। सबसे पहले हम क्यों की अंग्रेजी रखेंगे, वाई मीन्स क्या होता है, तो हमने वाई रख दिया। फिर हेल्पिंग वर्ब हमने डिड रख दिया। फिर सब्जेक्ट क्या है? इस लड़के, यानी या लड़का, तो this boy. फिर नहीं आया है तो नहीं के लिए हम सब्जेक्ट के बाद ही रख देते हैं नॉट. फिर क्रिया रखेंगे, याद करना क्या होती है? लर्न, ये हमारी क्रिया हो गई। फिर क्या? अपना पार्ट, तो his lesson. Why did this boy not learn his lesson. Next देखिए, वह यहाँ कब आया? अब इसमें क्वेश्चन वर्ड क्या है? कब। तो कब की क्या होती है? वेन होती है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर वेन रख दिया, फिर हेल्पिंग वर्ब हमने डिड रखा, फिर सब्जेक्ट रखेंगे वह, ही मीन्स वह होता है। फिर वर्ब रखेंगे, वर्ब क्या है? आया। तो कम मीन्स आना, तो फर्स्ट फॉर्म ही रखते हैं, तो कम हो गया कहाँ? यहाँ। तो when did he come here. Next देखिए, तुम इस साल किस प्रकार पास हुए? अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है? किस प्रकार। किस प्रकार, या हम इसको कैसे भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम किस प्रकार की रखेंगे स्पेलिंग, तो how, how means किस प्रकार या कैसे। फिर इसके बाद हेल्पिंग वर्ब हमने डिड रखा, फिर सब्जेक्ट क्या है? तुम, तुम की क्या होती है? यू, तो हमने you subject रख दिया। अब पास हुए, तो यानी पास मीन्स पास होना होता है, ये हमारी वर्ब हो गई। कब? इस साल, तो this year. How did you pass this year. अब देखिए, How much, how many, which, whose, अगर ये क्वेश्चन वर्ड आ जाते हैं तो इसके साथ नाउन भी आता है। देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। तुमने कौन सी पुस्तक पढ़ी? अब देखिए इसमें कौन सी आया, यानी विच आ गया तो इसके साथ नाउन क्या लगेगा? संज्ञा हमारी पुस्तक है तो इसके साथ ये भी आएगा। तो सबसे पहले हम कौन सी पुस्तक की अंग्रेजी बनाएंगे, तो कौन सी पुस्तक क्या होती है? Which book. अब इसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब रखते हैं। क्या होगी हेल्पिंग वर्ब? Did. फिर सब्जेक्ट रखते हैं। सब्जेक्ट क्या है? तुमने, तो सब्जेक्ट हमने यू रख दिया। अब रखेंगे वर्ब, पढ़ना, रीड मीन्स पढ़ना, ये वर्ब है तो हमने रीड रख दिया। Which book did you read. Next देखिए, माधव ने कितना मक्खन खाया। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है? कितना, और संज्ञा क्या है? मक्खन। तो सबसे पहले हम इसकी स्पेलिंग रखेंगे। कितना क्या होती है? How much, मक्खन की बटर, तो how much butter. अब क्या रखेंगे? हेल्पिंग वर्ब रखते हैं। Did helping verb होगी। सब्जेक्ट क्या है? माधव, तो हमने यहाँ पर सब्जेक्ट रख दिया। अब यहाँ पर वर्ब रखेंगे, मेन वर्ब, खाना मेन वर्ब है तो इसमें ईट मीन्स खाना हमने वर्ब रख दिया। How much butter did Madhav eat. Next देखिए, उसने कितने भालू देखे। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है? कितने भालू, तो हम ये एक साथ रखते हैं, तो how many bears. फिर हम हेल्पिंग वर्ब did रखते हैं, फिर सब्जेक्ट रख देते हैं उसने, वह या उसने, तो ही मीन्स वह, तो ये सब्जेक्ट रख दिया। देखना, सी मीन्स देखना, हमारी क्रिया हो गई। How many bears did he see. Next देखिए, उन्होंने किसका बटुआ चुराया। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड क्या है? किसका, और संज्ञा क्या है? बटुआ, तो ये दोनों एक साथ आएंगे। तो यहाँ पर किसका क्या होती है? हुज होती है, बटुआ की पर्स, हुज पर्स। अब हेल्पिंग वर्ब हमने did रख दिया। उन्होंने क्या होती है? दे, वे या उन्होंने की दे होती है, तो हमने दे सब्जेक्ट रख दिया। चुराना क्रिया है, स्टील मीन्स चुराना, ये हमारी वर्ब हो गई। Whose purse did they steal. I hope आप समझ गए होंगे। अब आपके लिए कुछ एक्सरसाइज है जिसे आप करिए। क्या तुमने किसी का पेन चुराया? क्या उसने तुमको पीटा? राजा ने तुमको दंड क्यों दिया? उसने कितने आम खाए? मीना लखनऊ कब गई? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like, subscribe and share and thank you.